बहुत बढ़िया होंगे। मैं K R Saini K R education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी जो डाउट क्लियर की सीरीज चल रही है, आज अपन उसमें आगे बढ़ते हुए फिर से मैंने आपके कुछ कॉमन डाउट्स यहाँ पे उठाए हैं, जिन पे अपन वन बाय वन डिटेल से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों आपका डाउट नंबर फर्स्ट कि एक दोस्त ने comment कर रखा था कि सर जब medical हुआ था तब चश्मा नहीं था और अब जो है चश्मा लग गया है। तो देखो यहाँ पे आपके आप ही के बैच के साथ के जो NTPC के काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हैं जिनका पैनल में नाम हो गया, आ गया है और उनका medical भी हो चुका है, और उस टाइम जब medical हुआ था उनकी आंखें यहाँ पे एकदम ठीक थी बिना चश्मे के, और अब जो है उनकी अभी training स्टार्ट नहीं हुई है और training से पहले ही उनके जो है यहाँ पे चश्मा लग गया है। तो इस केस में क्या होगा? तो दोस्तों आपको जो है डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। आपका यहाँ पे दोबारा medical अभी नहीं होगा। Railway आपका दोबारा medical करवाएगा चार साल बाद में। आपके दिमाग में अगर ये संशय बना हुआ कि जब मैं training जाऊंगा तो मेरा दोबारा यहाँ पे medical होगा, तो आपका जो है दोबारा medical नहीं होगा और चार साल बाद जो है आपका medical होगा। तो चार साल बाद जब medical होगा और उस टाइम आप जो है चश्मा अगर पाया जाता है आपकी आंखों पे, या फिर आपकी जो है आंखें थोड़ी वीक भी हो जाती है, तो ये नेचुरल सी बात है, चार साल बाद में जो है आपकी आंखें वीक हो सकती है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं है। और आंखों में अगर उन्नीस बीस कोई मान लो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भी है, आपकी विजन भी थोड़ी कमज़ोर हो गई है, तो यहाँ पे आपको जो है medical में बाहर नहीं करेंगे। और साथ ही दोस्तों आप सभी तो लोग ये सोच रहे होंगे कि सर हमारे अगर चश्मा लग गया तो हमें यहाँ Train Manager से निकाल के किसी और job में लगा देंगे क्या? तो दोस्तों डिकेटराइज होना इतना आसान नहीं है। यहाँ पे चश्मा आप सभी लोगों ने देखा होगा, यहाँ पे पचपन पचपन साठ साठ साल के जो गार्ड है उनके तो चश्मा लगना सीधी सी बात है, तो क्या उनको सभी को डिकेटराइज थोड़ी कर दिया जाएगा? तो यहाँ पे डिकेटराइज नहीं किया जाता है, डिकेटराइज किया जाता है बहुत इमरजेंसी कोई बीमारी हो, बहुत डीपली कोई बीमारी हो जिसमें वो ड्यूटी करने में अपनी असमर्थ हो, तब जाके यहाँ पे डिकेटराइज किया जाता है। आपके कोई दिक्कत नहीं है, चश्मा लग गया तो चश्मा लग सकता है, कोई बड़ी समस्या इसमें नहीं है। लेकिन जब आपका medical हो तो आप जो है बिना चश्मे के ही जाइए। आपका जब फर्स्ट बार medical हो, बस फर्स्ट medical की बात होती है, फर्स्ट medical के बाद में आपकी आंखें कितनी वीक हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। और फर्स्ट medical में भी आपके थोड़ी बहुत अगर उन्नीस बीस हो जाती है तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, आप डरने की इसमें बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में बात करते हैं डाउट नंबर सेकंड की कि station master की job करते हुए या कोई भी job NTPC की या railway की कोई भी job, चाहे ग्रुप डी की हो चाहे ग्रुप, ग्रुप सी की, कोई सी भी job हो, तो ओपन या private के साथ में जो है आगे पढ़ाई कर सकते हैं। यानी वो जो है ड्यूटी के दौरान यहाँ पे job करते हुए ओपन या private आगे की पढ़ाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप पढ़ाई कर सकते हो, लेकिन इससे पहले जो आपको एक काम करना होगा, आपका जो भी डिविजनल हेडक्वार्टर होगा वहाँ पे आपको इन्फॉर्म करना होगा। जब भी आप यहाँ पे फॉर्म भरो, मान लो कि आपने ट्वेल्थ ही कर रखा है और आप जो है CCTC बन गए, अब आपको जो है यहाँ पे ग्रेजुएशन करना है, बीए करना है private, कोई भी open University या किसी भी यूनिवर्सिटी से private करना है तो आप कर सकते हो। इसके लिए आपको अपने division पे इन्फॉर्म करना होगा कि सर मैं जो है बीए की पढ़ाई कर रहा हूँ आगे के, तो जब भी मेरा एग्ज़ाम हो तो मुझे यहाँ पे छुट्टियाँ वगैरह दी जाए। यानी कि आपको इतना भी नहीं लिखना, बस आपको इन्फॉर्म करना है कि आप जो है आगे पढ़ाई कर रहे हो। ये इन्फॉर्म करने से ये फ़ायदा होता है दोस्तों, जब भी आपका एग्ज़ाम होता है ना तो आपको railway यहाँ पे रोक नहीं सकती, मतलब railway ऐसे नहीं कह सकती कि आपको एग्ज़ाम दे, नहीं देने जाना है, क्योंकि आपने उनको पहले इन्फॉर्म कर रखा है और इस केस में आपको एग्ज़ाम के लिए लीव आसानी से मिल जाती है।
तो और साथ ही जो है कुछ दिन आपको पढ़ने की भी लीव वहाँ पे मिल जाती है, ऐसी कोई बड़ी समस्या नहीं है। लेकिन बीए वगैरह private करने में पढ़ने की इतनी कोई आवश्यकता नहीं होती ज़्यादा, तो आप यहाँ पे आराम से पढ़ाई आगे की कर सकते हो दोस्तों। हाँ, रेगुलर आप जो है कोई पढ़ाई नहीं कर सकते। कोई चाहे कि मैं यहाँ पे बी टेक वगैरह कर लूँ या बी एड कर लूँ, तो ये सब चीज़ें जो रेगुलर होती है वो आप रेगुलर पढ़ाई यहाँ पे नहीं कर सकते हो। इसके बाद में बात करते हैं अपन seniority किस Level पर बनती है, division पे या zonal Level पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को जो seniority बनेगी वो बनेगी आपकी डिविजनल Level पे, आप zonal Level पे आपकी seniority नहीं बनेगी। जैसे कि अजमेर के अंदर आपके चार division आते हैं, चारों की seniority यहाँ पे अलग अलग बनेगी, इनका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। अब बात कर लेते हैं, जैसे कि मान लो एक बैच यहाँ से गया है और एक बैच यहाँ से सेकंड बैच जा रहा है। फर्स्ट बैच में इनकी training हुई है, सेकंड बैच पे दूसरे division की training हुई, तो इनके आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। ये जो senior junior का कोई लफड़ा नहीं है, क्योंकि जो seniority जूनियरिटी जो होती है वो आपके सेम division में होती है, जोन में उसका कोई फर्क नहीं होता है। इसके बाद में बात करते हैं जल्दी promotion किस division में होते हैं। तो दोस्तों ये तो आपके जो है division के ऊपर डिपेंड करेगा, और डिपेंड का मतलब ये नहीं कि कोई division बड़ा है तो वहाँ पे promotion लेट होगा या जल्दी हो जाएगा, या कोई division छोटा है तो यहाँ पे promotion जल्दी या लेट होगा। ये डिपेंड करता है वहाँ पे वैकेंसी कितनी है। अब जैसे कि मान लो जयपुर division तो काफ़ी बड़ा है, बीकानेर division भी है। अब बीकानेर division में promotion जल्दी हो जाते हैं, ये दोनों ही division आपके अजमेर बोर्ड में आते हैं, अजमेर जोन में आते हैं। लेकिन मैं promotion की बात करूं तो बीकानेर division में जल्दी promotion हो जाता है। तो देखो इसका एक कारण ये है कि जयपुर में जो है बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड है, जयपुर में बहुत सारी जो है वैकेंसी फिलअप हो रखी होती है, पोस्टें बहुत खाली होती है। यहाँ पे पोस्टें बहुत खाली होती है, इसलिए यहाँ पे नए नए लड़के आते रहते हैं और आपको जो है वहाँ उनसे senior हो जाते हो, और senior हो जाने से आपको यहाँ पे promotion जल्दी हो जाता है। जबकि जयपुर के अंदर ऑलरेडी बहुत सारे लोग यहाँ पे भरे हुए पहले ही, सारी वैकेंसी फिल हो रखी होती है, तो आप जो है एकदम बॉटम में रहते हो, आपको senior होने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इस प्रकार आपके वहाँ पे स्टाफ की उस पर डिपेंड करेगा, और साथ ही जो है आपकी कैटेगरी भी डिपेंड करेगा कि आपकी कैटेगरी के लोग कितने हैं, कितनी पोस्टें आपकी कैटेगरी की वहाँ पे खाली है। अब जैसे कि मान लो एस सी एस टी वालों का यहाँ पे बीकानेर division में promotion जल्दी हो जाता है, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ जयपुर division की, तो जयपुर division में एस सी और एस टी वाले इतने लोग भरे हुए हैं जिसकी कोई सीमा नहीं, मतलब मैक्सिमम लोग जो है एस टी के हैं। तो यहाँ पे देखो ओ बी सी से भी लेट यहाँ पे एस टी वालों को promotion होता है दोस्तों जयपुर के अंदर। तो एस टी वाले का यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि एस टी के सारी पोस्टें यहाँ पे फिल रहती है। तो ये डिपेंड करेगा आपकी कैटेगरी पे और आपके स्टाफ कितना शॉर्टेज है आपके उस division में। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं Mutual transfer के बाद में फिर से नब्बे डेज की training होगी है। नब्बे डेज की या जो भी आपकी मान लो तीस दिन की किसी की या दो महीने की जो भी training है वो दोबारा होगी क्या म्यूचुअल करने के बाद है। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी training जो है दोबारा नहीं होगी म्यूचुअल करने के बाद में। अगर आप जो है division चेंज करते हो, मान लो जैसे कि अजमेर जोन है और अजमेर जोन के अंदर दो division आते हैं, ये दोनों आपस में म्यूचुअल करते हैं, जैसे बीकानेर और जयपुर के लोग आपस में म्यूचुअल करते हैं, तो इनको training की कोई आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि इनकी दोनों की training उदयपुर में होती है, तो सारा कुछ रूल रेगुलेशन के सेम ही होते हैं। तो division आपस में चेंज हो रहे हैं एक ही जोन के, तो आपको training बिल्कुल भी दोबारा नहीं होगी।
अब बात करते हैं अपन जोन चेंज होते हैं। मान लो कि एक बंदा एन डब्ल्यू आर में है और एक जो है एन आर में है। अब ये जो है आपस में अपने म्यूचुअल करते हैं, तो इस केस में भी आपकी जो है पूरी नब्बे डेज़ की training नहीं होगी। यहाँ पे सिर्फ आपका रिफ्रेशर कोर्स करवाया जाएगा दोस्तों। यहाँ पे पंद्रह दिन का होता है, या जो भी आप जिस भी पोस्ट में हो, टीएम की पोस्ट है उसका रिफ्रेशर अलग होता है, लोको पायलट का रिफ्रेशर अलग होता है। तो आपकी जो भी रिफ्रेशर का यहाँ पे टाइम पीरियड होता है वो रिफ्रेशर का कोर्स ही यहाँ पे करवाया जाता है। तो Station Master का यहाँ पे पंद्रह से बीस दिन वर्किंग डेज होता है, तो वो आपको यहाँ पे करवाया जाएगा। बाकी आपकी जो training होती है इनिशियल वो एक ही बार होती है, इतनी लंबी training दोबारा नहीं होती है। इसके बाद में बात करते हैं अपन Mutual transfer की शर्त। तो देखो Mutual transfer की दो तीन शर्तें हैं, आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखिए। पहली Condition तो बात करते हैं अपन, आप सेम लेवल में होना चाहिए। जैसे कि मान लो आप Station Master हो, बयालीस सौ ग्रेड में हो, तो आपका जो जिससे म्यूचुअल कर रहे हो ना वो भी बयालीस सौ ग्रेड में होना चाहिए। एक बात ये हो गई। इसके बाद में आपका जो है कैडर सेम होना चाहिए। जैसे कि मान लो जेई है कोई, दो जेई आपस में म्यूचुअल करना चाह रहे हैं। अब एक जेई जो है सी एन डब्ल्यू का है और एक जेई जो है इलेक्ट्रिक का है, तो ये लोग जो है आपस में म्यूचुअल नहीं कर सकते। यहाँ पे दोनों जेई जो है या तो इलेक्ट्रिक के होने चाहिए या दोनों जेई जो है आपके सी एन डब्ल्यू के होने चाहिए। इस प्रकार ये आपस में म्यूचुअल कर सकते हैं, लेकिन ये अलग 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 इनका कैडर है तो ये म्यूचुअल नहीं कर सकते हैं। हालांकि Station Master और गार्ड वगैरह का तो कैडर एक ही होता है, तो वो तो आपस में म्यूचुअल कर सकते हैं, लेकिन इस केस में इनको सेम कैडर होना चाहिए। दूसरी बात सेम कैडर क्योंकि तीसरी बात ये है कि आप जो है आरआरबी से जो डायरेक्ट आता है कैंडिडेट, वो आरआरबी से कैंडिडेट से ही म्यूचुअल कर सकता है, अनुकंपा इसी सीजी ग्राउंड वाले से वो यहाँ पे म्यूचुअल नहीं कर सकता। यानी आरआरबी रिक्रूट से जो आया है वो आरआरबी वाले से ही म्यूचुअल कर सकता है, और सीजी ग्राउंड से जो आया है अनुकंपा पे वो सीजी ग्राउंड से ही कर सकता है। ये हो गई आपकी थर्ड Condition. इसके बाद में फोर्थ Condition बात करते हैं अपन कैटेगरी की। तो दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी जो है जनरल और ओबीसी को एक ही माना गया है, तो ये लोग जो है आपस में म्यूचुअल करवा सकते हैं। यानी जनरल जो है जनरल से भी करवा सकता है म्यूचुअल, और जनरल ओबीसी से कर सकता है, ओबीसी ओबीसी से कर सकता है और ओबीसी जनरल से भी कर सकता है म्यूचुअल। एक Condition हो गई। इसके बाद में आपके जो है एससी वाला, एससी और एसटी में ऐसा है कि एससी वाला जो है म्यूचुअल एससी से कर सकता है, एसटी वाला जो है म्यूचुअल एसटी से कर सकता है। तो ये है आपके म्यूचुअल के रूल। और दोस्तों यहाँ पे म्यूचुअल जो है ट्रांसफ़र सबसे Fast Transfer होता है और सबसे ईजी गोइंग ट्रांसफ़र होता है। तो आप सभी लोग जो है जहाँ भी अगर म्यूचुअल ढूंढ सकते हो तो ग्रुप वगैरह में डालो, एफ बी वगैरह पोस्ट करो, बहुत सारे म्यूचुअल के ग्रुप बने हुए हैं, उनमें आप डालें, कोई ना कोई आपको जो है म्यूचुअल यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों बात करते हैं Mutual transfer के अंदर जो है Seniority कैसे रहती है। मान लो एक कैंडिडेट जो है 2015 के बैच का है, एक जो है 2018 के बैच का है, और ये जो है आपके जयपुर में है, ये आपके बीकानेर में है। अब ये जो है आपस में अगर म्यूचुअल करते हैं तो 2015 वाला जो है इसको तो 2018 वाले की Seniority मिल जाती है, यानी 2018 वाला जो कैंडिडेट है, मान लो टोटल कैंडिडेट यहाँ पे 500 है और इसकी जो है Seniority 130 नंबर पे आती है, तो ये जो बंदा है 130 नंबर पे आ जाएगा इसकी जगह। लेकिन ये 2018 वाला जो है 2015 वाले की जगह जाएगा तो यहाँ पे इसको बॉटम Seniority में जाना होगा, यानी दोनों में से एक को बॉटम Seniority में जाना होगा। तो जो senior है वो junior की जगह आएगा तो उसको junior की seniority मिल जाती है, लेकिन junior को यहाँ पे senior की वाले की seniority नहीं मिलती है, इसको यहाँ पे बॉटम में ही जाना होता है। अब बात कर लेते हैं कि मान लो दोनों ही सेम, आपके सेम डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है और सेम जोन में है, तो इनको division चेंज करना है, तो इनको आपस में फिर जो है आपस में एक दूसरे की seniority यहाँ पे मिल जाती है दोस्तों। तो ये जो है आपके Mutual transfer के रूल हो गए। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि senior कौन होगा, फर्स्ट बैच या सेकंड बैच। तो सीधी सी बात है, आपके जो है पहले जो जा रहा है उसकी डेट ऑफ अपॉइंटमेंट पहले हो जाएगी और बाद में जो जा रहा है डेट ऑफ अपॉइंटमेंट उसकी बाद में जाएगी। तो यहाँ पे जो है एक division के, मान लो कि एक division में दो बैच जा रहे हैं, तो फर्स्ट बैच जो जाएगा वो यहाँ पे senior हो जाएगा और उनका ही जो है promotion पहले होगा दोस्तों। या फर्स्ट बैच जो जा रहा है ना, इसका लास्ट कैंडिडेट, मान लो यहाँ पे 200 कैंडिडेट है, 200 स्टूडेंट है, वो training कर रहे हैं 200 Station Master, तो यहाँ पे 200 नंबर पे 200 रैंक जिसकी है ना, वो सेकंड बैच का जो टॉपर रहेगा ना फर्स्ट रैंक, उससे भी senior होगा। इस प्रकार इनकी यहाँ पे senior रहेगी। इसके बाद में डाउट, बात करते हैं डाउट नंबर 8 की, senior CCTC में कितना BOND होता है। तो देखो यहाँ पे railway की कोई भी job हो, जिस भी job में training है, training होती है, वहाँ पे आपसे BOND लिया जाएगा। अगर आप जो है लोअर ग्रेड में या सेम ग्रेड में जा रहे हो तो, अपर ग्रेड में अगर जाते हो आपसे तो BOND नहीं लिया जाता है। अब senior CCTC में कितना BOND लिया जाएगा ये डिपेंड करेगा आपके training के खर्चे पे, यानी आपका जो है training का खर्चा कितना हुआ और उस पर आपके डिपेंड करेगा। तो जितनी लंबी जिसकी training होगी उतना ही यहाँ पे जो है आपका BOND की राशि बढ़ती जाएगी, और जितनी कम दिनों की training होगी, जैसे किसी 20 दिन की है तो उसकी उस हिसाब से यहाँ पे बहुत कम अमाउंट यहाँ पे BOND की बनेगी। तो यहाँ पे railway की कोई सी भी job हो आपके training के ऊपर डिपेंड करेगी, और राशि जो होती है BOND की training की, training के जो डेज होते हैं, training में आपको खर्चा किया गया है उस पर डिपेंड करेगा। जितनी लंबी training होगी उतना ही यहाँ पे BOND भरना होगा। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को like शेयर एंड subscribe करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और सभी दोस्त जो है वीडियो को like जरूर करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ बहुत सारे Station Master ऑलरेडी यहाँ पे जुड़े हुए हैं, तो हर टॉपिक में डिटेल से डिस्कशन होता है। Thank you.